तो हलो दोस्तों जाहिन स्वागत आपका इस वीडियो में देखते हैं एक और important questions मेकाले का वीबरल पत्र मेकाले मिनट 1835 इसवी में मेकाले ने एक वीबरल पत्र जारी किया था भारती सिक्षा के संदर्म में वो वीबरल पत्र की जरूरत क्यों पड़ी थी मेकाले कौन थे औ धारा 43 में यह कहा जाता है कि ततकालिन कंपणी इस टीडियां कंपणी 10,000 पॉंड अर्थात 1,000,000 रुपए की धन रासी भारती सिक्षा पर व्याय करेगी खर्च करेगी इस एक्ट में भारती सिक्षा के नीति निधातर करते समय किवल उद्देश सिकाई उलेख था इस ब प्राच्य पस्चात विवाद कहते हैं प्राच्य पस्चात विवाद में दो गुटों में कंपनी बढ़ जाती है तो प्राच्य वादी कौन थे प्राच्य वए लोग थे जिनका ये मानना था यह जो एक लाख रुपए की धन राशी है चुकि भारते सिक्षा पर खर्च कर पस्चात वादी थे उनका ये मानना था कि यह जो एक लाख रुपए है वो हिंदी संस्कृत के लिए नहीं दी गई है वो भारत में अंग्रेजी के पचार प्रसार के लिए दी गई है तो अंग्रेजी सिक्षा पे और अंग्रेजी विद्वान पे खर्च करने के लिए ये समाला कि आप धारा 43 को explain करिए और बताइए कि एक लाख रुपे किस प्रकार से कि उन्होंने कहा था कि एक अच्छे यूरोपीय पुस्तकाले का एक सेल्फ मतलब यूरोपीय लाइवर्डी का बस एक ही सेल्फ संपूर भारत और अरव के साहित्य के बराबर है उन्हें कहता कि पुस्तकाले का जो एक सेफ होता है उसमें रखी कुछ किताबे भारत और अरव में के संपूर्ण साहित के बराबर है वो इतना घोल विरोधी थे भारते संस्कृति भारते साहित के लेकिन वास्तों में लॉर्ड मिकाले एक बहुत ही सुयोग सिच्छा सास्ति थे राजनितिग्य थे और कुसल प्रसासक भी थे वो अंग्रेजी साहित का प्रकंड विद्व सब्सक्राइब करने के लिए सरकार पर कोई प्रतिबंद नहीं वह इस धनराशी को अपनी इच्छानुसार खर्च कर सकती है और साहित सब्द की व्याख्या करती हुए मेकाले ने कहा था कि 1813 में चार्टर में जो उल्लेखी साहित सब्द है उसका अर्थ अंग्रेजी साहित से है ना कि संस्कृत और अर्वी और फार्सी की साहित से है दूसरा जो कतन था कि एक लाख रूप भारती विद्वानों के उत्थान के लिए खर्च करना है तो मेकाले ने भारती विद्वान को व्याख्या करते हुए कहा था जो लोग के धर्सन और मिल्टन की कवीता से परजीत है अरथाथ भारती विद्वान को अंग्रेजी साहित और डर्सन का गहन अध्यन होना चाहिए जबकि यूँ प्राच्यवादी थे जो भारती संस्क्रिश्षिक को मानते थे उनका मानना था कि भारती विद्वान वो जिने अर्भी और संस्कृत भासा का व्याख्याति प्राप्त हो जो अर्भी और संस्कृत भासा में विद्वान हो लेकिन मैकाले का जुकाओ बिल्कुल अंग्रेजी के तरफ था और उसने कहा था भारती विद्वान का मतलब वो जिने अंग्रेजी का अच्छा ज्ञानों उनके उपर ये एक लाग खर्च करने हैं मैकाली का यह तर्क क्यों था वो क्यों अंग्रेजी भासा को इतना प्रोमोट करता था बजाए इसके हिंदी और संस्कृत के वो अंग्रेजी भासा को क्यों प्रोमोट करता था उसी पर मैकाले ने कुछ तर्क दिया और उस तर्क के साथ वीबरल पत्र घोसित कर दिया उस समय के ततकालीन गवर्नर जरन लॉर्ड बैटिंग के पास और उसी आधार पे बैटिंग ने अपना फैसला सुना दिया या एक लाक रुपे किस प्रकार खर्च करने है तो पहले देखिए कि मेकाले का क्या तर्क उसने अग्रेजी भासा को प्रोमोट करने में अपने लॉचिक्स क्या बता है तर्क क्या बता है सबसे पहले तो अंग्रेजी के पक्ष में लॉड मेकाले ने कहा कि अरभी और संस्कित के तुलना में अग्रेजी अधिक उप्योगी है क्योंकि यह नमिन ग्यान की कुझी है दूसरा तरक उसने दिया कि अंग्रेजी इस देश के सासकों की भासा है और भारत के उच वर्ग दवारा बुली जाती है और पूर्वी समुंदरों में वहपार की भासा बन सकती है उसका ये मानना था कि जो उच वर्ग के लोग हैं इंडिया में जो बाबू वर्ग के लोग हैं वो अंग्रेजी बोलना चाते हैं और अंग्रेजी सीखना चाते हैं इसलिए उसने तर्क दिया कि आप अंग्रेजी पे इसको खर्च कीजे और तीसरा तर्क लॉड मेकाले ने दिया था कि भारती अर्वी और संस्क्रिती की सिख्चा की अप्यक्चा अंग्रेजी के लिए अधी कुछ साइक है। चौथा तर्क उसने दिया कि भारतीयों को अंग्रेजी का अच्छा विद्वान बनाया जा सकता है हमारे परियास इसी दिसा में होनी चाहिए और पांचवात तर्क दिया कि अंग्रेजी सिख्चा द्वारा इस देश के ऐसे वर्गों का निर्मान किया जा सकता है जो रब्त और रंग से तो भले भारती होंगे लेकिन विचार और नैतिक्ता से अंग्रेज होंगे तो मेकाले का पूरा विवर्ड इसी पे अधारित था कि ये जो एक लाफ रूपय है इसका खर्च आप अंग्रेजी सिक्षा के लिए करिए अंग्रेजी विद्वानों के उत्थान के लिये करिए और भारत में अंग्रेजी सिच्छा का परचार्ज परशार करिए बस क्या था लॉड मेकाले ने इसी का वैवर्ण पत्र घोसीद कर दिया उस समय के ततकालीन गवर्नर जोर लॉड बैंटिंग ने और Lord Bating ने क्या किया बस इसी अधार पे उन्होंने फैसला सुना दिया। क्या फैसला सुनाया उन्होंने? तो Lord William Bating उस समय के ततकालिन गवर्नर जलर ने मेकाले के विवर्ण पत्र में वियक्त किये गए सभी वीचारों का अनुमोधन किया। तद उपरान 7 मार्च 1835 इसवी को एक विग्यप्ति में उसने सरकार की सिक्षा निति को निम्न सब्दों में घोसित कर दिया। उन्होंने कहा कि सिक्षा के लिए निर्धारित संपूर धन सर्वक्रिष्ट परियोग केवल अंग्रेजी सिक्षा के लिए ही किया जा सकता है। तो कुछ इस प्रकार से फैसला दे दिया। अब इसके बाद प्रभाव क्या पढ़ा? तो मेकाले के वीवरर पत्र के बाद भारते सिक्षा में क्या प्रभाव पढ़ा? आईए वो जानते हैं। दो तरगे प्रभाव कह सकते हैं। एक तो ततकालिक प्रभाव, एक दिर्ग कालिक पढ़ा। मतलब जो रिसेंटली उस पे इफेक्ट पढ़ा, वो क्या था? जितने भी administrative work थे वो अंग्रेजी हो गई, ठीके इसके बाद हुआ कि अंग्रेजी सिक्षा प्रभाव क्या था? मेकाले के वीवरर पत्र में, तो भारत में अंग्रेजी के सिक्षा के परसार-परसार से क्या हुआ? हमें एक नए भासा का ग्यान हुआ, हमें नई चीजे सीखने को मिली, तो इसको कह सकते हैं कि भारत में बहुत ही कुन्नती का एक मार्क प्रकासन हो गया, ठीके? दूसरा बात गरे तो भारत में राजनेतिक जागरुकता का उदय हो गया, इसके बाद धीरे-धीरे करके भारत में इसकी खुद की समयता धीरे-धीरे धोमिल होने लगी, और अंग्रेजी सिक्षा, अंग्रेजी समयता इसमें सामिल होने लगी, अंग्रेजी भासा का वीवरड पत्र क्या था उन्हें वीवरड पत्र में क्या कहा और वीवरड पत्र क्यों दिया इसका क्या प्रभाव पड़ा यह एक इंपॉर्टन्ट कुश्चन्स था दोस्तो मैंने कोशिस करी कि मैं आपको थोड़ा सा समझा सकूँ उमीद है अगर चीजे समझ में आई आपको अपने भाथा में इसको लिखना है ठीक है अगर आपको चीजे समझ में आई हों बाते clear हो रही हों तो प्लीज आप इसको एक बार अपने भांस में notes बनालेजिए ताकि और चीजे clear हो जाए और यह चीजे बिलकुल पुरी तर वीडियो अप्लोड करूं बस उसके लिए मुझे क्या चाहिए आपका सपोर्ट चाहिए आपका साथ चाहिए तो उम्मीद है वो चीज़े आपकी तरफ सभी लेगी तो प्रीज अगर आप अब दी तक चैनल से नहीं जूने तो सब्सक्राइब करेजिए और दोस्तों को शेर करेज सब्सक्राइब करेण प्रॉल감 सब्सक्राइब